Hello guys and welcome back to the channel तो हमारे पास sales report आ चुकी है माई 24 की कि भाई किस car brand ने कितनी car sales करी है तो यहाँ पर सारी चीजे में हमको बताने वाला हूँ चैनल पर अगर आप नई है तो अपली subscribe कर लेना वीडियो को like कर देना चले शुरू करते हैं तो 14 नमबर पे आचुकी है जीप जानी मानी कंपनी जिसकी cars कोई भी खरीना नहीं चाता है माई 24 में इन्होंने sell करी है 344 cars इनकी market dominance जो है share wise 0.10% है और पिछले साल इन्होंने माई 2023 में 734 cars बेचे थे 390 कम car बिकी हैं पिछले साल के हिसाब से तो भाई जीप के साथ पता नहीं क्या scene है जीप की car कोई खरीदना नहीं चारा या फिर जीप लोगों को बेचना नहीं चारा इनकी strategy में कोई changes नहीं हो रही है कोई नहीं cars नहीं आ रही है इनफेक्ट दोस्तों इंडिया में लोग luxury cars खरीते हैं जीप भी luxury cars बनाता है पर कोई लेना नहीं चारा खेर 13th position पे आ गई है वाई Cytron Cytron ने बेची है 515 cars last month पिछले साल इन्होंने 806 बेची थी तो 291 कम car भी की है इस बार इनकी अगर हम इसे पिछले साल मही से compare करें और इस बार के मही 24 से इस वज़े से इन्होंने महिंदर सिंग धोनी को अपना brand ambassador बना लिया है तो जो इनकी growth है भाई माइनस 36% है और market dominance जो इनकी overall 0.15% है 12th position पे आगी है भाई Nissan जिन्होंने बेची है 2211 cars और ये जो 2211 cars है दोस्तो एक ही है Magnite क्योंकि इनके पास और भी कार ही नहीं है पिछले साल के हिसाब से इन्होंने 407 car कम बेची है यानि की माई में 268 भी की थी I think तब भी Magnite ही भी की होगी पर खेर इनकी जो growth है इनकी भी minus 15% ही है और market dominance is 0.63% 11th position पे आगी है भाई German Shepherd ओ सारी German brand यानि की Skoda और यहां पे 2884 cars नहींने बेची है पिछले साल के हिसाब से माई में जो 23 में इन्होंने 3547 cars बेची थी और 663 cars कम भी की है 18% loss पे चल रहे हैं लोग market dominance होगी है 0.83% next German Shepherd है सारी यानि German brand है Volkswagen जो की है 3273 cars के साथ इनकी car sales थोड़ी सी अच्छी है and thanks to Virtus and Tigan क्योंकि भाई उन्होंने थोड़ा सा सामा बांदा हुआ है माई के accordingly जादा difference नहीं है पिछले साल से इनकी बस जस 13 cars कम भी की है तो situation ठीक ठाकी है growth इनकी minus 0.40% है तो slightly down हुआ है ना के बराबर ही market dominance है 0.94 कह सकते हो almost 1% वैसे मुझे personally भाई Volkswagen की cars बहुत अच्छे लगती है 9th position पे आगी है Renault Renault ने बेची है 3709 car 3709 पिछले साल मई में इनों है 4625 cars पेची थी 916 cars कम भी की है progress report की बात करें तो growth है minus 19.81% भाई cars वार्स तो लाओ गी नी तो यही होगा कोई कार लाई नहीं रहे है कुछ खबर ही नहीं है क्या करना चाते है लाइफ में आगे बढ़ना चाते है Nissan और Renault दोनों भाई-बैन है कुछ जादा दर नहीं रहे है market share इनकी है 1.06% 8th position पे आगी है MG Morgan Garage और यहाँ पे 4769 4769 cars वे बेची है मही 23 में बेची थी 5006 237 cars कम बिगी है growth level चल रहा है minus 4.73% हाला कि अगर देखा जाए तो भाई Nissan और अपनी Renault, Tron इन सब को तो भाई इन्होंने beat करी दिया है और in fact Fox, Fagan और Squad को भी beat कर दिया है तो यह थोड़ी सी भाई alarming बात हो जाएगी Honda ने 4,882 cars को sell करा है मही 24 में मही 23 में 4,660 cars बेची थी तो भाई इन्होंने जादा car बेची है 162 So भाई, congratulations to Honda 162 cars जादा भी की है elevator बिग गई होगी और तो कुछ नहीं आया नहीं है growth हुई है 3.48% चलो अची बात है भाई लोग green bar में आ गए है और जो उनकी market dominance है 1.38% यह बिंग सच अ ओल्ड कमपनी market dominance सिर्फ 1% बहुत जादा कम हो जाता है दोस्त और यहाँ पर भाई, 6th number पे आ गई है किया किया ने भाई, Honda को बीट कर दिया है भाई, अच्छी बात ही है यहाँ पे 19,500 कार्स इन्होंने बेच दिया है मैं 24 में सो जो difference आ रहा है किया का इन्होंने 734 कार जादा बेची है 3.91% की growth हुई है market dominance पहुच चुका है 5.59% भाई, किया काफी बाद में आया था हॉंडा के, चीक है और यहाँ पर अगर अगर नोटिस करोगे कि यार, Volkswagen, Squadine सब को हरागर किया उपर आया है तो भाई, काभी ले तारिफ काम किया है किया ने काभी ले तारिफ काम किया है किया ने वाउ, इसी बात में वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को था सब्स्राइब करी देना सो फिफ पोजिशन पे आगी है दोस्तों Toyota जिन्होंने 23,969 कार्स को सेल आउट करा है जिसमें से 60% सेल्स मारूति की कार्स है यह मैंने पोस्ट जाली थे अपनी चैनल पे अगर आप लोग मनें चेक करी हो तो सो थैंक्स तो मारूति जिन्होंने Toyota का हाथ पकड़कर इनको रस्ता दिखाया है पिछले साल इन्होंने 20,410 कार को सेल कर रहा है तो 3,500 निंचर्स कार की ग्रोथ हुई है यहां पे और 17.39% का स्लाब उपर चला गया ग्रोथ वाइस मार्केट डॉमिनेंस हो गई है 6.86 मुझे बहुत कुशी है कि Toyota ला रहा भाइ टाइजर लाया वाई कार जा रही है और काफी चीज़े हैं जो Toyota मारूति से बोरो कर रहा है पर अगर कुछ अपना इंजिन भी ले आओ कुछ अपना भी अगर आप करो तो काफी अच्छा लेगेगा यार देखो हाई राइडर भी वही चीज़ है खाले लूक अलागे एंजिन वागरा वही है तेजर भी वही चीज़ हो गई तो मैं चाहूँगा कि कुछ Toyota अपना पर्चम लहराए कुछ अपने जंडे काड़े तो मज़ा आ जाएगा फोर्थ नंबर पे आगई है भाई महिंद्रा जिन्होंने 43,218 कार्स अलाउट करी है माई 24 में पिछले सार माई 23 में 32,886 करी थी 10,332 कार्स बढ़ चुकी है भाई ग्रोथ हुई है 31.42% मार्केट डॉमिनेंस हो गई है 12.38% की भाई ये नंबर ना बड़े गाब आने वाले दिनों में क्योंकि अभी तक तो वाई इसमें 3,100 की सेल्स इंक्लूड़ेट नहीं है 3,100 बिगेगी ताबड तोड और ये स्लैब जो है अब ये टाटा को टकर देगा क्योंकि इसके उपर है टाटा टाटा ने बेची है थर्ड पोजिशन पे 46,697 कार्स तो अगर आप डिफरेंस देखोगे 3,000 के आज़ पास का डिफरेंस चेल रहा है तो ये 3,000 अगर तो बिग जाती है तो भाई टाटा की कूरसी को है खतरा 46,697 कार महिट 24 में टाटा ने बेची पिछले साल 45,870 बेची थी 819,819 कार्स जादा भी की है 1.79 परसंट का ग्रोथ हुआ है टाटा का जबकि महिंद्रा का 31.42 परसंट का हुआ था यहाँ पर महिंद्रा की मारके डॉमिनेस 12.38 परसंट है और टाटा की 13.38 काफी क्लोस चल रहे है यह लोग सो लेट सी आने वाले दुनों में क्या होता है कमेंट करके ज़रूर बताना आपको क्या लगता है कि भाई क्या महिंद्रा टाटा को बीट कर देगी या करने ही वाली है सेकिंड पोजिशन पे आगी है भाई हूंडाई जिन्होंने 49,151 कार्स को सेल आउट करा है मही 23 में 48,601 कार्स को इन्होंने सेल किया था सो 550 कार्स जादा भी की है ग्रोथ हुए 1.13% हालागी देखा जाए तो भाई जादा ग्रोथ तो नहीं है बट फिर भी 2nd spot पे लोग आ गए है मार्केट डॉमिनेंस हो जाती है 14.08% की और अगर हम बात करें भाई फर्स्ट पोजिशन पे कौन आ चुका है फर्स्ट पोजिशन पे हम मारूती क्योंकि मारूती को यह होना चाहिए था मारूती ने 1,44,002 कार्स को बेचा है तो अल्मोस्ट हुन्डाई टाटा महिंदरा तीनों की सेल तकरीबन मिला ले तो इतना नंबर बनता है मही में नोने 1,44,708 कार्स को बेचा था 294 कार्स जादा भी की है ग्रोथ हुए 0-20% काफी कम ग्रोथ है पर देखा जाए तो भाई टॉप पर भी है मारके डॉमिनेंस भाई अकिली मारूती का 41.25% हो चुका यहां पर सो कॉंग्रेचुलेट करना चाहूँगा मैं भाई मारूती को फर्स्ट स्पॉट के लिए Hyundai को 2nd के लिए और Tata को 3rd के लिए Mahindra Toyota Kia वाले थोड़े डिसपॉइंट है इनकी जंग अभी चलती रहेगी सो आने वाले दिनों में हम और भी बाते करने वाले हैं इस चैनल पे भाई हम हर तरह की बाते करते हैं दोस्तो मेरा नाम है हिमांचू आप देख रहे थे Turbo vs GT अभी थोड़ी देर बात ही और भी बड़ी वीडियो आपको देखने को मिलने वाली है सो चैनल की घंटी बजाए भी न मत जाना सब्स्राइब करें भी न मत जाना वीडियो को लाइक जरू कर देना बाई बाई टेक केर